Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ IGNOU की एक dark reality के बारे में। तो देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आपका जो December 2022 के revaluation का रिज़ल्ट है वो आपका 4 मई को अपडेट हुआ था लास्ट, और उसके बाद से अभी तक कोई भी IGNOU की तरफ से अपडेट नहीं आया है। लेकिन कल 8 मई को IGNOU की तरफ से जो December 2022 के टर्म एंड एग्ज़ाम का रिज़ल्ट है उसको अपडेट किया गया था, पर revaluation का रिज़ल्ट अपडेट नहीं किया गया था। वैसे ऐसा काफ़ी रेयर केस में होता है कि आपका टर्म एंड एग्ज़ाम का रिज़ल्ट अपडेट किया जाए लेकिन revaluation का रिज़ल्ट अपडेट नहीं किया जाए। तो अगर आपका जो रिज़ल्ट है आज अपडेट नहीं हुआ December 2022 के revaluation का, तो क्या अगर ये कल अपडेट होता है तो इसका कोई फ़ायदा है? तो देखिए, वो स्टूडेंट्स जो भी अपने रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं revaluation का, और जो भी स्टूडेंट्स की बैक आई है उनके टर्म एंड एग्ज़ाम में, और जिन स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है revaluation के लिए, उन स्टूडेंट्स को काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि अगर IGNOU कल यानी कि 10 मई को अगर December 2022 revaluation का रिज़ल्ट अपडेट करता है, तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर जो एग्ज़ाम फॉर्म है जून 2023 का, वो स्टूडेंट्स नहीं भर पाएँगे अगर IGNOU की तरफ से कल अपडेट आता भी है तो। क्योंकि IGNOU की तरफ से जो अपडेट किया जाता है रिज़ल्ट, वो किया जाता है शाम के टाइम छः बजे। तो छः बजे तक तो जो टाइमिंग है रिज़ल्ट की वो ख़त्म हो जाएगी, टाइमिंग जो है एग्ज़ाम फॉर्म भरने की वो ख़त्म हो जाएगी। तो अगर उन स्टूडेंट्स को फॉर्म भरना भी होगा तो वो फिर भर नहीं पाएँगे। तो इसीलिए उन स्टूडेंट्स को एडवांस में जो अपना एग्ज़ाम फॉर्म है या तो एडवांस में भरना पड़ेगा, या फिर अगर वो वेट करते हैं कल के रिज़ल्ट अपडेट का, यानी कि अगर 10 मई को वो वेट करते हैं रिज़ल्ट आने का, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि जो रिज़ल्ट की डेट है वो 10 मई है और जो एग्ज़ाम फॉर्म की लास्ट डेट है वो भी 10 मई है। तो शाम को 6 बजे तक जो लास्ट डेट रखी गई है, या तो IGNOU को उसे एक्सटेंड करना पड़ेगा, और अगर IGNOU उसको एक्सटेंड नहीं करता है तो फिर काफ़ी स्टूडेंट्स को जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं जून 2023 का, उन स्टूडेंट्स को आगे छः महीने और वेट करना पड़ेगा। फिर उनको जो December वाला एग्ज़ाम है December 2023 का, फिर वो देना पड़ेगा। तो इस वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को वेट करना पड़ेगा, जिससे उनका जो टाइम है वो भी काफ़ी वेस्ट हो जाएगा। तो इसीलिए IGNOU का जो मिसमैनेजमेंट है, ये मुझे समझ में नहीं आता कि ये लोग जो रिज़ल्ट है वो टाइम पर क्यों नहीं अपडेट कर पाते हैं। और पहली बात तो टर्म एंड एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है वो ही अभी तक पूरी तरह से अपडेट नहीं हुआ है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का। कुछ स्टूडेंट्स अभी भी ऐसे हैं जिनका टर्म एंड एग्ज़ाम का रिज़ल्ट ही नहीं आया है। तो इसीलिए IGNOU को अपने इस रिज़ल्ट के जो मैनेजमेंट है, रिज़ल्ट अपडेट करने की जो टाइमिंग है, इसको थोड़ा सही करना चाहिए, ताकि स्टूडेंट्स को कोई कोई प्रॉब्लम ना हो और उनका जो टाइम है वो भी वेस्ट ना हो।
क्योंकि अगर ये लोग कल अपना रिज़ल्ट अपडेट करते हैं 10 मई को तो उसका कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। लेकिन आज जो 9 मई है उसको कोई रिज़ल्ट अपडेट नहीं आया है। तो आप देख सकते हो वैसे अपना रिज़ल्ट अगर आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हुआ है या नहीं, क्योंकि अगर आपका रिज़ल्ट आया होगा तो आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो गया होगा। वैसे अगर रिज़ल्ट अगर कल आता है तो उन स्टूडेंट्स के लिए तो ठीक है जिन स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम नहीं देना है, लेकिन उन स्टूडेंट्स को काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी जिन स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम देना है जून 2023 का, तो फिर उन्हें जो दिसंबर 2023 का एग्ज़ाम है उसके लिए वेट करना पड़ेगा और फिर उन्हें वही देना पड़ेगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.